Good morning my dear friends, मैं वृंदा सिंह हूँ, associate professor, government girls college Jodhpur. मैं आपको वस्त्र विज्ञान और परिधान में एक इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है manufacturing process of cotton fabric. कपास से, कपास के रेशों से कपास या सूती वस्त्र निर्माण प्रक्रिया कैसे होती है, इसके बारे में मैं आपको समझा रही हूँ। मेरे दोस्तों, आप सभी जानते हो, और अगर आप नहीं जानते हो तो जान लो कि कपास के रेशों को विश्वव्यापी रेशा कहा जाता है, यूनिवर्सल फैब्रिक कहते हैं cotton के वस्त्र को यूनिवर्सल फैब्रिक, विश्वव्यापी रेशा कहा जाता है। अगर जो बच्चे यूनिवर्सिटी की परीक्षा देने जा रहे हैं, यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, अगर उनसे ये पूछा जाए कि विश्वव्यापी रेशा कौन से हैं, उनके उत्पादन प्रक्रिया समझाइए, उसके रासायनिक और भौतिक गुणों का चर्चा कीजिए, तब आप, अगर आपको पता नहीं रहेगा कि विश्वव्यापी रेशा कहते किसको हैं, तब आप हो सकता है आपने लिनन के बारे में लिख दिया, जूट के बारे में लिख दिया, ऊन के बारे में लिख दिया, या नायलॉन के बारे में लिख दिया, अथवा अन्य कोई रेशा के बारे में लिख दिया, तो आपके टोटल के टोटल आंसर गलत हो जाएंगे और आपको जीरो नंबर मिलेंगे, क्योंकि आपने विश्वव्यापी रेशा के बारे में नहीं लिखा है। कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन देने जा रहे हो, चाहे आप TGT देते हो, UG, PGT दे रहे हैं, LT का एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, GIC का देने जा रहे हैं, या यूनिवर्सिटी परीक्षा देने जा रहे हैं, तो ये सारी परीक्षाएं कब होती हैं? जब आपने ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया है, मतलब आपको आता है, तो बेसिक चीज़ आपको आनी चाहिए, और बेसिक चीज़ पर ही मैं आपका कंसेप्ट क्लियर करने पर ही ज़्यादा ध्यान देती हूँ। तो सबसे पहले इस रेशे को यूनिवर्सल फैब्रिक कहा जाता है। अब ये प्रश्न अगर आ सकते हैं कि यूनिवर्सल फैब्रिक इसको क्यों कहते हैं, क्या कारण है कि कपास के रेशे, कपास के रेशों को यूनिवर्सल फाइबर्स कहते हैं और सूती वस्त्र को यूनिवर्सल फैब्रिक कहा जाता है, विश्वव्यापी वस्त्र कहा जाता है, ऐसा क्यों? मेरे दोस्तों, इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो ये है कि कपास का रेशा से बने हुए वस्त्र, सूती वस्त्र अत्यंत सुखद होते हैं हर मौसम के लिए। और दूसरी बड़ी विशेषता है, चाहे गरीब हो या अमीर, सबके पहुंच के भीतर होता है। इसका रख रखाव अत्यंत आसान होता है, किसी भी साबुन से, किसी भी सरफ से आप धो सकते हैं, किसी भी प्रकार से आप इसे कूट पीट कर सकते हैं, करके इसकी सफाई कर सकते हैं। कपास से बने वस्त्र आप किचन से लेकर के आप पोछा तक के काम में ले सकते हैं और बड़े-बड़े पार्टी में भी आप सूती वस्त्र पहन करके जा सकते हैं, जिसकी शालीनता आपने नाम सुना होगा, ढाका के मलमल का, आबे रवा का, जिसकी खूबसूरती, जिसकी अलौकिकता, जिसकी सौंदर्यता अनोखा है। कहते हैं एक माचिस के डिब्बी से पूरे थान मलमल के वस्त्र को निकाला जा सकता है, उसमें समेटा जा सकता है, रखा जा सकता है। अब आप जरा सोचिए कि कितनी बारीक होगी वो वस्त्र। और भारत में सबसे पहले कपास का उत्पादन हुआ और इससे बने सूती वस्त्र का उत्पादन हुआ, जिसे पूरे यूरोपीय देशों तक इसका व्यापार होता था। तो जन्मदाता इसका भारत भूमि ही है। अगर कोई पूछे कि कपास की सबसे पहले उत्पादन किस देश में हुआ, तो आपका आंसर होना चाहिए हमारा भारत। और इसके लिए जलवायु कैसी होनी चाहिए, अब इस पर हम आपको मैंने बता दिया विश्वव्यापी रेशा क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका उपयोग अमीर गरीब सभी लोग कर सकते हैं। खेल के मैदान से लेकर के इसका उपयोग हवाई जहाज तक होता है और इसका उपयोग तकिया गिलाफ से लेकर के आपके पहनने ओढ़ने के वस्त्र भी सूती वस्त्र के बनते हैं। गर्मी में भी ये ठंडक प्रदान करता है और सर्दियों के लिए भी अनुकूल होता है और गर्मी प्रदान करता है। अपनी इसी विशेषता के कारण, आसान रखरखाव के कारण इसे विश्वव्यापी रेशा कहते हैं। और अब हम इसको देखते हैं इसका कल्टीवेशन कैसे होता है, इसकी खेती कैसे होती है, इसके लिए जलवायु कैसा होना चाहिए। तो इसके लिए जो जलवायु होना चाहिए वो समशीतोष्ण जलवायु होना चाहिए। समशीतोष्ण मतलब इसको नमी भी चाहिए, गर्मी भी चाहिए, है ना। तो जलवायु इसका सम मतलब होता है बराबर, है ना। शीत का आप समझते हो ठंड, और उष्ण मतलब गर्मी। तो इसको नमी, गर्मी और उपयुक्त वातावरण चाहिए। इसीलिए भारत में जब कपास का उत्पादन हुआ और जब अमेरिका में उसका उत्पादन होने लगा तो अमेरिका में, अमेरिका की जलवायु कपास उत्पादन के लिए भारत से भी अच्छा माना गया और वहां पर भी खेती इसकी होती है। समझ गए? तो समशीतोष्ण इसको ट्रॉपिकल क्लाइमेट होना चाहिए इसके लिए। लैंड कैसा होना चाहिए, भूमि कैसी होनी चाहिए, तो बेटा इसके लिए भूमि होनी चाहिए क्षारीय और मिट्टी होनी चाहिए काली।
ये इसकी जो कपास की जो खेती होता है वो कहाँ होगा? जहाँ की मिट्टी क्षारीय होगी, जहाँ की भूमि क्षारीय होगी और जहाँ काली मिट्टी होगी। काली मिट्टी क्यों? क्योंकि काली मिट्टी में पानी को सोखने का अद्भुत क्षमता होता है, आश्चर्यजनक रूप से वो पानी को सोखता है। समझ गए बात को? इसके बाद इसका जो बोते हैं कपास के बीज को, तो अच्छे से खेत की अच्छी तरह से जुताई कर देते हैं और इस पौधे को तैयार होने में 200 दिन लगता है, लगभग 6 से 7 महीने लग जाते हैं इसको तैयार होने में, 6 टू 7 मंथ लग जाते हैं और 200 दिन मान लो इसको तैयार होने में लगते हैं। जब इसको बुआई करनी होती है तो खेत को अच्छी तरह से जोता जाता है, इसके बीज को बोए जाते हैं और जब इसका पौधा थोड़ा बड़ा हो जाता है, 3 से 4 इंच का हो जाता है, तब इस तब इसकी क्या करते हैं, सोहनी की जाती है। सोहनी मतलब वीडिंग, वीडिंग मतलब खरपतवार को बाहर निकालना। खरपतवार को क्यों बाहर निकालते हैं आपको पता है? खरपतवार को हम बाहर इसलिए निकालते हैं, वीडिंग इसलिए करते हैं कि पौधे को पूरा मात्रा में पोषक तत्व मिले और पौधा अच्छा बने। तो जो भी खरपतवार होता है, अगर 3 से 4 इंच का इसका पौधा बड़ा हो जाता है, 3 से 4 इंच का होता है, तब उसमें सोहनी की जाती है, वीडिंग किया जाता है, खरपतवार को, घास फूस को बाहर निकाल कर फेंक दिए जाते हैं। फिर पौधा की जो लंबाई होती है, ये मैंने आपको बताया है, पौधे होते हैं 4 से 6 फीट के। तो मतलब कुछ पौधे बड़े होते हैं और कुछ पौधे मध्यम साइज के होते हैं और कुछ छोटे होते हैं। 4 से 6 फीट की इनकी होती है। और एक पौधा में 3 से 5 कलियां निकलती हैं, 3 टू 5 बड्स निकलते हैं, 3 से 5 कलियां इसकी निकलती हैं। और इनमें कई प्रकार के फूल निकलते हैं, कई रंगों के फूल निकलते हैं। बड्स जो होता है, कलियां जो होती हैं, उनमें जो फूल खिलते हैं वो पहले होते हैं क्रीम कलर के, क्रीम कलर के इसमें फूल निकलते हैं, जो बाद में बैंगनी रंग में बदल जाते हैं। कपास की प्रकृति के अनुसार, उसकी वैरायटी के अनुसार ये सुनहरे रंग के भी हो सकते हैं, बैंगनी रंग के भी होते हैं, क्रीम कलर के भी होते हैं, है ना। ये डिपेंड करता है कि आपकी किस क्वालिटी का, किस वैरायटी का आपने कपास के बीज को धरती पर बोया है। ठीक है, इतनी समझ में आ गई। और फूल जब झड़ने लगता है, है ना, फिर फ्लावर खिलते हैं बड से, और फूल जब झड़ने लगता है तब उसमें से कोए बनते हैं, जिसको हमने बताया था पॉड्स। मैंने डिटेल्स पढ़ाया था आपको जब टर्मिनोलॉजी, तो बताया था कोया, पके हुए कपास के फल को कोया बोलते हैं। तब कोया उसमें से बनना शुरू होता है और जब को उसका जो फल है जब पकने लग जाता है, कोए जब पकने लग जाता है, उस स्थिति में इसको हम तोड़ लेते हैं। कोए को कब तोड़ते हैं? जब ये पकने लगता है, माने पक जाता है तो फटने से पहले, नहीं तो क्या होगा, कोया फट जाएगा, कपास का कोया फट जाएगा। तो उसमें से जो रेशे हैं, है ना, ये कोए हैं और कोए में जो रेशे बीज के चारों तरफ लिपटे हुए रहते हैं, है ना, इस तरह से, तो ये रेशे बाहर निकल जाएंगे, जिसे आप नहीं ले सकते हो, नहीं बटोर सकते हो। और दूसरी, इसका कलर भी खराब हो जाएगा धूप में आने के बाद, हल्का येलो हो जाएगा, तो क्वालिटी भी खराब हो जाएगी। इसलिए जब हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो जैसे ही कोया पक जाता है तो उसको हम हाथ से तोड़ लेते हैं या मशीन से तोड़ लेते हैं। अच्छा, ये प्राकृतिक पौधा है, आपको मालूम है, तो एक बार में सारे फूल नहीं खिलते, एक बार में सारी कलियां नहीं निकलती, एक बार में सारे कोए नहीं बनते। तो तीन से चार बार में इसके कोए जैसे जैसे को फूल से कोए बनते जाते हैं उसी तरह से इसको तोड़ते जाते हैं। दो तीन बार या चार बार कोए को तोड़ लेते हैं। तोड़ने के बाद इसको हम इकट्ठा कर लेते हैं। कोए को तोड़ करके इकट्ठा करते हैं। ये काम हाथ से भी कर सकते हो और ये काम मशीन भी करती है। आज के डेट में मशीन मशीन से भी कोए को एकत्रित किया जाता है, जिसको कहते हैं कलेक्शन ऑफ, एकत्रित करना। किसको एकत्रित करना? कोए को, कलेक्शन ऑफ पाउड्स। कोए एकत्रित हो गए। अब जब कोए एकत्रित हो जाते हैं तब उसको फिर क्या करते हैं हम, पहला प्रोसेस है कोए एकत्रित करना और दूसरा प्रोसेस है उसका ओटना, जिसको कहते हैं गिनिंग। गिनिंग पहला प्रोसेस क्या है, प्रोसेस समझो। कपास की पहला प्रोसेस है, पहले तो आपने कोए को एकत्रित किया है ना, कलेक्शन ऑफ पॉट्स। दूसरा है ओटना, जिसको कहते हैं गिनिंग। ओटना इसको बोलते हैं गिनिंग। गिनिंग का मतलब होता है कपास के रेशों को उसके बीज से, जिसको बिनौला बोलते हैं, उससे अलग करना, बिनौलों से अलग करना, बिनौलों से अलग करना, ये कहलाता है प्रक्रिया ओटना या गिनिंग करना। समझ गए? उसके बीज को हम अलग कर देते हैं और ये काम क्रिया आप लकड़ी से भी कर सकते हो, मैनुअली भी कर सकते हो, मशीन भी काम को करता है, जिससे पीट पीट करके कपास के रेशों को पीटते हैं। पीटने के दौरान उससे बी, बीज जो है वो अलग हो जाता है, पत्तियां अलग हो जाती है, छिलके उसके अलग हो जाते हैं और कोई धूल कलर होता है वो भी अलग हो जाता है। ये काम आप मशीन से भी कर सकते हो, हाथ से भी कर सकते हो। हाथ हाथ ओटनी भी करता है और रॉड के द्वारा भी इस काम को किया जाता है, छड़ और ओटनी विधि। इसके बाद जब ओटने की प्रक्रिया हो जाती है, कपास के रेशे तैयार हो जाते हैं, तब उसको हम गांठें बनाना कहते हैं, जिसको कहते हैं बेलिंग। गांठें बनाना, बेलिंग।
गांठें लगाना या गांठें बनाना कुछ भी कर सकते हो आप, गांठें लगाना है ना। गांठें लगाने का मतलब होता है कि जो आपके रेशे बहुत सारे तैयार हो गए, उन रेशों को आप टाट या कपड़े या बोरी में उसको बांध देना, उसको कहते हैं गांठें लगाना, जिसको कहते हैं अंग्रेजी में हम बेलिंग। इसके बाद आता है गांठें खोलना, नेक्स्ट प्रोसेस है ना। तो अपने पहला प्रोसेस क्या की देखा, कोई को एकत्रित करना। दूसरा प्रोसेस क्या देखा, गेनिंग, ओटना। तीसरा प्रोसेस क्या कर देखा, गांठें लगाना। चौथा प्रोसेस क्या है, गांठों को खोलना। जब सब जगह से कपास के रेशे आ जाते हैं विभिन्न विभिन्न जगहों से, बोरियों में भर भर करके, टाटे भर भर करके, तब उसको खोल देते हैं। और खोलने के उपरांत सबको रेशों को एक साथ मिला देते हैं। मिलाने से क्या होता है, क्यों मिलाया जाता है आप भी अच्छी तरह से जानती हैं, ताकि रेशे एक जैसे हो जाएं, है ना। कुछ घटिया किस्म के रेशे होते हैं, कुछ मध्यम प्रकार के होते हैं, कुछ बहुत अच्छे प्रकार के रेशे होते हैं, तो सब रेशे मिल जाएं। जब मिल जाते हैं रेशे तो गांठें, चौथा प्रोसेस है गांठों को खोलना या गठरी को खोलना। गठरी समझो, गांठ की जगह पर आप गठरी याद कर लो, गठरी बनाना, गठरी खोलना, ये तो याद रहेगा, है कि नहीं। पहला क्या है, कोया एकत्रित किया। दूसरा क्या किया, ओटा। ओटा कैसे, जो भी पॉट्स थे उसको हमने लकड़ी से या कैसे भी छड़ से उसको पीट पीट के अलग किया, जिससे कि रेशे अलग हो गए और बीज, पत्तियां और जो दूसरी चीज़ थे फालतू चीज़ें वो निकल गए। तीसरा, मैंने जो रेशे तैयार किए थे उसको हमने गांठें लगा दिया या गठरी बना दी, और फिर बहुत सारी गठरियाँ आ गई, आप पाँच, दस, बीस, पचास, सौ, उन सबको हमने एक साथ गांठों को मिला दिया, है ना। मिलाने के बाद फिर क्या करते हैं, रेशों की अब करते हैं हम धुनाई, जिसको कहते हैं कार्डिंग। पांचवा प्रोसेस क्या है, धुनाई करना। मतलब जो भी धूलकण इसके बाद बचा है, जो विभिन्न जगहों से हमने गट्ठर खोल के तैयार किया है और उसमें जो रेशे में रह गए धूलकण, पत्तियां, बीज, छिलके, कुछ भी रह गया है, वो सब धुनाई के दौरान अलग हो जाते हैं। अलग होने के बाद क्या होते हैं, रेशे बिल्कुल हल्के हो जाते हैं और उनकी इन रेशों के बीच में आप देखोगे हवा भर जाती है। आप लोग देखो रजाई भरते हुए तो क्या करता है, धुनिया आता है, धुनता है और जो भी गंदगी होती है बाहर निकल जाता है, है ना। और फिर रुई हल्की हो जाती है, रुई के बीच में हवा भर जाती है, ठीक है। ये कार्डिंग करते हैं। तो जब हमें निकृष्ट कोटि का वस्त्र बनाना होता है, मध्यम प्रकार का वस्त्र बनाना होता है, तो हम धुनाई से जो प्राप्त हमारे रेशे होते हैं उसी से हम बना लेते हैं। जैसे दरियाँ बनाना है या आपकी पट्टियाँ बनानी है, है ना, जो आपकी होती है ना हाथों में बांधने वाली पट्टियाँ, डॉक्टरी पट्टी जिसको आप बोलते हो, और मान लो दरिया बनाना है या किचन का पोछा बना, पोछन का, पोछा का कपड़ा बनाना है या आपके निम्न कोटि का वस्त्र बनाना है, तब हम उस वस्त्र को धुनाई के बाद ही उस रेशे को हम दे देते हैं। किसके लिए? ऐंठन देने के लिए और कताई के लिए, ठीक है। और अगर उससे हमें उत्कृष्ट प्रकार का वस्त्र बनाना होता है, बढ़िया प्रकार का वस्त्र बनाना है, तो उसकी हम कंघी करते हैं, कॉम्बिंग जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं कंघी करना, इसको बोलते हैं हिंदी में कंघी करना। तो इसको हम कंघी करते हैं। कंघी करने से क्या होता है, जो रेशे हैं, है ना, ये एग्जामिनेशन में आ सकता है कि कंघी क्यों किया जाता है। जब कार्निंग प्रोसेस से ही वस्त्र तैयार हो जाते हैं तो फिर कंघी क्यों किया जाता है? तो रेशे देखते हो इस तरह से रहते हैं बिखरे हुए, है ना, इधर उधर कहीं कहीं रहते हैं। जब हम कॉम्बिंग करते हैं, कंघी करते हैं, तो जिस तरह से आप अपने बालों को झाड़ती हैं तो टूटे हुए बाल बाहर निकल जाते हैं, बाल में जो आ, सिर में जो रूसी वगैरह रहता है वो भी बाहर निकल जाता है, गंदगी रहता है वो भी बाहर निकल जाता है। तो यहाँ भी वही प्रक्रिया होती है कि जो छोटे रेशे होते हैं कॉम्बिंग के दौरान छोटे रेशे बाहर निकल जाते हैं और रेशे फिर समानांतर हो जाते हैं, पैरेलल में रेशे हो जाते हैं, समझ गए। और रेशे जब पैरेलल में हो जाएंगे तो ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे और लंबे रेशे अलग हो जाएंगे, है ना, लंबे लंबे रेशे अलग हो जाएंगे और छोटे छोटे जो बच गए वो रेशे अलग हो जाते हैं। अब देखो कि इस रेशे का क्या काम है। जो लंबे रेशे बनते हैं, जो लंबे रेशे हमें प्राप्त हुए, उत्कृष्ट प्रकार के रेशे प्राप्त हुए, उससे हमें उत्कृष्ट प्रकार के वस्त्र बनाए जाते हैं, जिसे जो महंगा भी मिलता है और जिसे हम लोग अपने जो बहुत उत्कृष्ट प्रकार की साड़ी होती है, क्वालिटी की साड़ी होती है, उसमें सूती वस्त्र जो लंबे रेशे से बने होते हैं उन्हीं से बनाए जाते हैं। जेंट्स का सूट बनता है cotton का, महिलाओं की साड़ी बनती है cotton का, ब्लाउज बनता है cotton का। तो ये सब कॉम्बिंग से प्राप्त रेशे से ही बनाए जाते हैं और वो महंगे होते हैं और महंगे के साथ साथ टिकाऊ भी होते हैं, आरामदायक भी होते हैं, देखने में भी सुंदर होते हैं। समझ में आ गया कि हम कॉम्बिंग क्यों करते हैं, कंघी क्यों करते हैं, जबकि कार्निंग के द्वारा ही वस्त्र को धुना जा सकता है। जब कार्निंग हमने कर लिया, हमारा ये काम पूरा हो गया, तब हम फिर करते हैं धुनाई के बाद हमारी प्रक्रिया होती है कंघी करना, और कंघी करने के बाद पोनी बनाना। एक प्रोसेस होता है पोनी बनाना। पोनी बनाने में क्या करते हैं, पोनी बनाना, ये क्या होता है, पोनी बनाने का जो कार्य होता है, जिसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं स्लीवरिंग।
स्लीवरिंग ये क्यों किया जाता है? आपके जो इतनी बड़ी, मतलब कि छः इंच के लगभग इतना बड़ा और एक अंगूठे की मोटाई के बराबर रुई के जो रेशे प्राप्त हुए हैं उनकी पोनी बना लेते हैं ताकि कताई करना इसका आसान हो। आपने गांधी जी का चरखा नाम सुना होगा, तो पोनी से ही बनाए जाते हैं। इसको पोनी भी बोल सकते हो, कई लोग पोनी बोलते हैं, पोनी बनाना, कई लोग पोनी बोलते हैं, तो इसको कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। अंग्रेजी वाली छात्राएं समझे, इसको स्लीवरिंग कहते हैं, ठीक है। और जब पोनी बन गया तो फिर तकली से या चरखा से या मशीन से इसकी कताई की जाती है। किसकी? पोनी जो बना आपका, इस तरह का जो रेशा तैयार हो गया इस तरह के इतने बड़े। अब इसको क्या करते हैं, यहाँ से लेते हैं और ये तकली है, तकली का काम हम लोगों ने खूब किया बचपन में, जब हम स्कूल जाते थे उस समय पहला पीरियड यही होता था कि तकली से आपको सूत तैयार करना है। पोनी लेते थे, उससे तकली घुमाते थे। तकली आप लोग देखे भी होंगे और नहीं भी देखे होंगे, नए बच्चे तो नहीं देखे होंगे। तो इतनी बड़ी छड़ जैसी होती, यहाँ पर हुक लगा रहता है, इतनी बड़ी छड़ होती है, है ना, और यहाँ पर ये हुक लगा रहता है यहाँ पर। तो ये हुक से यहाँ पर धागों का रासे रेशों को फंसा देते हैं और फिर तकली को घुमाते हैं ऐसे करके। ये सिक्के की तरह गोल होता है और ये तकली नाचने लगती है अपने इसके जो नीचे रहता है ना, इसके नीचे ये वाली डंडा, इस पर ये टिकी हुई रहती है और ये घूमने लगती है धड़ धड़ धड़, और जैसे जैसे घूमती है वैसे वैसे रेशा धागा जो है यहाँ से रुई से निकलते हुए पतला पतला धागा बनते हुए चला जाता है। समझ गए? और इसी प्रकार से गांधी जी का चरखा आपने नाम सुना होगा, तो चरखा से भी सूत काटने का काम करते हैं। जब ये, और फिर दूसरी प्रोसेस मशीन से भी ताने और कताई करने का काम किया जाता है, ठीक है। जब ये कताई हो जाती है तब उसमें क्या करते हैं, जो हमें धागे प्राप्त होते हैं उसमें ऐठन दिया जाता है। धागे प्राप्त हो जाते हैं तो क्या करते हैं, ऐठन देते हैं, बल देते हैं। ऐठने से क्या होता है, धागे और भी मजबूत होते हैं। कपास के रेशों में यूं तो प्राकृतिक रूप से ऐठन मिलती है, इसके बावजूद भी इसको ऐठन देते हैं और ऐठन देने से धागे मजबूत हो जाते हैं और जब मजबूत धागे बन जाते हैं तो उनसे अच्छे प्रकार के वस्त्र भी तैयार हो जाते हैं। तो आपने फिर नेक्स्ट क्या देखा, पोनी बनाना, और पोनी जब बन बन जाता है तो फिर हम करते हैं कताई करना, स्पिनिंग, कताई। और कताई के बाद का प्रोसेस है बुनाई करना। जब कताई हो जाती है, हमारे धागे प्राप्त हो जाते हैं, तो नेक्स्ट प्रोसेस हमारा आता है, वो होता है वीविंग का, वीविंग, बुनाई करना, ठीक है। और जब बुनाई करते हैं तो आपको पता है ताने का धागा और बाने का धागा, तान, जिस धागे को तानते हैं हम खींच करके रखते हैं, तानने से ताने का धागा याद रखना, जिस धागे को हम तानते हैं खींच करके वो ताना का धागा होता है, और जिससे हम बुनते हैं धागे को वो होता है हमारा बाना का धागा, ठीक है। लंबाई की ओर हमारा ताना, और जिसको हम कहते हैं वार्प, और चौड़ाई की ओर धागा होता है, ये कहलाता है वेफ्ट, या कहते हैं हिंदी में बाना। तो फिर हम इसकी बुनाई का काम करते हैं। जब बुनाई की क्रिया पूरी हो जाती है तो वस्त्र इस प्रकार का नहीं होता है कि उसको डायरेक्ट आप मार्केट में ला सको और उसे बेच सको। तब उसकी स्थिति में क्या करते हैं, उसकी परिसज्जा करते हैं। जैसे कहीं फूजी निकल गया तो उसको काट देते हैं, कहीं नील डाल करके उसको मर्सराइजिंग प्रोसेस के द्वारा उसको बहुत सुंदर बनाया जाता है, और कहीं गांठें हैं तो उसको हटाया जाता है, कहीं और विशेष प्रकार की जो परिसज्जा वाला चैप्टर में आपको पढ़ाएंगे तो बता देंगे कि किन किन प्रकार से कौन कौन सी परिसज्जाएं की जाती है जिससे कि वस्त्र सुंदर बन जाता है। तो बाद में विभिन्न के बाद प्रोसेस होती है, वो होती है आपका कौन सी, फिनिशिंग का, फिनिशिंग परिसज्जा करना। अब परिसज्जा के बाद आप अपने अनुसार मार्केट में क्या डिमांड है उस हिसाब से इसमें रंगाई और छपाई किया जाता है, रंगाई और छपाई किया जाता है। इस प्रकार से आप देखते हो कि कपास के रेशों से कपास का सूती वस्त्र इन इन चरणों के द्वारा पूरा हो जाता है, जो मैंने आपको कपास बोने से लेकर के और मैंने उसको पूरा होने तक की चरण को बताया है। तो मैं समझती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगती होगी, और अगर अच्छी लगती है वीडियो, समझ में आया है तो बेटे इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। और मैंने आपकी बातों को ध्यान में रखती हूँ, देखती हूँ आप सबके कमेंट्स को। अगर आपको कोई विशेष चैप्टर पढ़ना हो तो भी मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं ज़रूर पढ़ा दूंगी। तब तक के लिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ। जाने के दे इजाज़त, बाय बाय।